एक सो सोला दिन से दिल्ली में लाखों किसान दिल्ली का गेरा डाल के बैठे हुए आप सबी जानते हैं ये देश और दुनिया का सबसे बड़ा अंदोलन इस अंदोलन ने कही इतियास रचें ये अंदोलन देश में सोशन के खिलाप है देश में पूझी बाद के खिलाप है ये अंदोलन देश के किसान, देश के मजदूर, देश के छोटे और मध्यम व्यपारी उन तमाम देश के सरकारी उपकरम जिनको ये सरकार निरंतर बेच रही है ये तमाम उन लोगों की लड़ाई लड़ रहा है जो कहीं न कहीं इन सरकार की नीतियों से पीड़िद ये बड़ी लड़ाई, हर वर्क की लड़ाई है, ये शुरू किसान ने की हमारे पंजाब के किसान भाईयों ने इसकी शुरुवात की तीन कानूनों को लेके जिन तीन कानूनों पे ये लड़ाई शुरू हुई लड़ाई शुरू हुई के देश के किसान को MSP की गारंटी दी जा, देश के किसान की कोई भी फसल MSP से कम के बाउपे ना खरीदी चाहे, चाहे सरकार खरीदे या बाजार खरीदे लेकिन कीमत जो सरकार ने निर्धारित की है जो MSP है उससे कम पे एक दाना भी ना करीदा जाए इस बात को लेके ये लड़ाई शुरू हुई यल्ला जनर शोषने विरुद्धा नडिता इरत्तकंता आंदोलना इदु कार्मिकरू, दुडिववरू, मध्यमुवर्ग्दोवरू, सन्न व्यापारिगळू, सन्न पुट्ट उद्धिमेदाररू, मोदलाधंता यल्ला जनरो यारो इस सर्कारद नीतिवळिंदा, सर्कारद योजनेवळिं नंदवरिदारो, आ यल्लर परवादंता होराटा इस होराटा वन्ना रहित्रू आरमसिदर निजा, रहित्र इदना मोदलमाडिदर निजा आदरे इदु केवला रैतर होराट मात्रा अल्ला इल्ला जनसमुदायगड होराट कुड़ा हुदु मूरु कराल काईदेगड़ु वापसागले बेक्कु हागु कनिष्ट बेंबले बेले प्रकारवे इदेशद रैतरु बेलदिर्वांता उन्दंदु काड़ो धान्यवों कूडा माराटा अगबेको अन्नों तद्दु ये आंदोलने रैतर हक्तोताया अदनना सरकार खरिदी मड़तो मार्कटेली अदन यार खरिदी मड़तारो अन्नों तकिन थेच्चागी सरकार ने आंदोलन की शुरुवात में सरकार ने कहा कि ये आंदोलन के वल पंजाब के खिसानों का कुछ दिन के बाद उन्होंने कहा कि हरियाना पंजाब और फश्मी उत्तर परदेश के खिसानों का अंदोलन फिर सरकार ने कहा ये उत्तरी भारत के कुछ राज्यों का अंदोलन सरकार में यह आरोप लगाया कि यह अंदोलन विपक्ष के दुआरा भर्मित की होगे लोगों का अंदोलन सरकार में कहा यह अंदोलन बड़े किसनों का अंदोलन खालिस्तान के लोगों का सबर्चक लोगों का अंदोलन हिंदुस्तान की जन्ता ने तमाम बातों का जवाब दिया पिछले तीन दिन से हम करनाटक में है तीन दिन से हजारों हजार लोग सबाओं में जुट रहे है करनाटक के लोगों ने ये साविच करके दिखा दिया है कि ये अंदोलन केवल उत्तर भारत का अंदोलन नहीं है ये अंदोलन पूरव से पश्शिल और उत्तर से दक्षिन पूरे भारत का अंदोलन है पूरे भारत का हर समुदा है हर वर्ड, हिसान, मजदूर, करमचारी, व्यपारी तमाम इस अंदोलन में है ये आंदोलन मुक्ती का आंदोलन ये आंदोलन पूझीवाद के खिलाप आंदोलन है ये अमीर और गरीव की लडाई का आंदोलन है ये आंदोलन फैसला करेगा इस देश में पूझीवाद बचेगा या इस देश में हम आदमी बचेगा प्रदेश दा केलोव मंदी रहित्र होराटा इदू इन्नां सला हेल्टू विरोध पक्षगड कुम्लक्किनिंद बंदीर वन्ता केलोव रहित्र होराटा मत्तों सला हेल्टू खलिस्तान दो परवाद अंतोर होराटा श्रीमांत रहित्र होराटा हीगे दिनकोलनांद आरोप वन्ना इदू प्रतियोंद सबेलू पालपल्टा वन्ता नूरार जनिरू इदना साबीत माड़ता इदरे इदू आदोलना केवल उत्तर भारतितर रहित्र दल्ला केलोव श्री पूर्वदिन्द पक्षिच्चमद तनका प्रतियोंद रहित कुटुमबद आंदोलना इदू यल्ला वर्गणिगे सेर्थकंता दुडिवा, मध्यमवर्गद, श्वमिक वर्गद, यल्ला प्रतियोंद कुटुमबद आंदोलना इदू इदू विमोचने आंदोलना इद देश में कहने के लिए परजा तंत्र परजा तंत्र में आदमी को आजादी होती है अपनी अभिवेक्ती की अपने विचानों को वेक्त करने की अपनी आवाज को बुलंद करने की करनाटक के लोग अच्छी तरह से जानते ये फासिस्ट लोग जिस तरह से गौरी लंकेस का कतल किया इन लोगोंने वो करनाटक के लोगों से ज़्यादा कोई नहीं जानता क्या कसूर था हमका उन्होंने एक आवाज उठाई थी उन्होंने इस उत्विडन इस फासिस्ट वाद और पूंजी वाद के खिलाप आवाज उठाई थी ये लोग गोली से दबाना चाहते क्या कसूर था उस बच्ची का जो दिशार अवी थी जिसको इन्होंने उठाके जेल में डाल दिया ये निरलज लोग है ये बेशरम लोग है जिनको ना बड़े की शरम है ना छोटे की शरम है ना गरीब की शरम है सत्ता के नसे में चूर है और बंदूक की नौक पे ये इस देश का राज चलाना चाहते है इन्होंने तरे तरे के अतकंडे इस्तेमाल किये इन्होंने अंदूलन में कभी छेतरबाद को बड़ावा दिया इनके गुंडों में जाके हमारे जो मोर्चे हैं जहांपे किसान धर्ने पे बैठे हैं महां पे जाके गुंडागर्दी की इनके लोगों ने जाके फुलिस के पेरे में फुलिस का इस गलत इस्तेमाल करके बदमासों से बीजेपी के कारिये करताओं से अंदोलन में पच्छर फिकवाए और एक पत्रकार हमारा जो मंदीट पूनिया था जब उसने इस बात को लिखा अख़बार में तो उसको उठाके जेल में डाल दिया ये परजातनत रहे देश का ये राज है देश में और इस तरह की कारिये पर नाली एज्च सरकार की आप लोगों के सोच ना पड़ेगा नरले ना पड़ेगा इस देश में ये लोग सत्ता में आए थे कि MSP पर गारंटी देंगे सत्ता में आये थे C2 पलस 50 स्वामी नाचन की रिपोर्ट को देश में लागू करेंगे सत्ता में ये लोग आये थे मंडी विल का विरोध करके सत्ता में ये लोग आये थे कॉंटेक्ट फार्मिंग का विरोध करके जिन बातों का इन्होंने विरोध किया था जिन बातों की इनों ने गारंटी दी थी तमाम बातों से बुकर गए तमाम बातों को नकार दिया इन लोगों ने आज केवल और केवल मात्र आदमी को दबाना चाहते है हमारे अंदोलन में जो कोई भी मदद कर रहा उसमें ED के छापे पड़ रहा है उसमें जुर्माना किया जा रहा हमारे अंदोलन में को ट्रांस्पोर्टर बस लगाता है तो ED का चापा पड़ता है कोई होटल वाला हमारे भाईयों को अगर ठेरने के लिए बाडर पे जगें देता तो ED का चापा पड़ता 25 लाख रूपे एक ओटल के मालिक पे इसलिए जुर्माना किया क्योंकि उसने आंदोलन कारियों को रुकने और नाने के लिए जगें उपलद करा रख दी ये राज इस तरह से राज किया जाता उसके दोसी हम और आप हम और आप हैं कही ना कही हमने एक ऐसी पार्टी को दिल्ली के लिए चुना है जो राज करने के काबिल ही नहीं है जो परजात अंत्र में विश्वास ही नहीं रखती है जिसके पास देश के विकास का कोई एजेंडा नहीं है केवल और केवल कॉमिनल एजेंडे के कंदे पे चड़के वो इस देश में राज कर रही है कॉमिनल एजेंडे के उपर पूरे देश को घुमरा किया दरम इस देश की कमजोरी रहा सद्यों गुलाम रहे हम इस धरम की वज़े से और आज एक पार्टी ने इस पूरे देश को दुबारा से उस धरम की आड में गुलाम बनाया क्या है एजेंडा इनका एक मात्र है एजेंडा है अजय जा मैं राम मंदिर बनाएंगे मंदिर तो पहले भी बहुत है मंदिर बनाए कोई धार्मिक सहस्था हमको इतराज नहीं है लेकिन ये राजनितिक दलों के एजेंडे नहीं होते है राजनितिक दलों का एजेंडा होता है देश का विकास, आम आदमी का विकास, गरीब का विकास नौजवान को रोजगार वो इनके एजेंडे में नहीं है ये हमेशा जब भी चुनावाता है देश को धरम से जोड़ते हैं इससे घटियापन कोई हो नहीं सकता इन्होंने इस तरह से इस देश का वातावन बना दिया है जैसे राम का ठेका बीजेपी को मिल गया अगर बीजेपी को बोट दोगे तो आप राम के बंत हैं और अगर बीजेपी को वोट नहीं दोगे तो आप राम के बद नहीं है ऐसा वातावर्ण इन्होंने इस देश में बना दिया लोगों को वर्मित कर दिया राम किसी के बाप का नहीं राम सबका है राम जनजन में है राम कनकन में है राम लोगों के हिर्दे में रहता है राम लोगों को लड़ाता नहीं है राम लोगों को नफरत करनी नहीं सिखाता है ये लोग तो बिल्कुल एक राम की किसी सीख को जानते ही नहीं है किसान का मजदूर का राम उसके फावडे में होता है उसके खेत में होता है, उसकी मजदूरी में होता है राम सुबह से शाम तक उसके साथ होता है उसको कहीं राम को डूडने की जरूरत नहीं होती राम को डूडने के लिए किसान और मजदूर को मंदिर में जाने की आफशक्ता नहीं होती इस बात को आप लोगों को समझना पड़ेगा अगर इसको नहीं समझेंगे तो ये लोग आपका शोषण करेंगे और पता नहीं कितने बरस तक शोषण करेंगे जितनी जल्दी आप समझ जाओ जितनी आप बंगाल में वोट माँग रहे हैं बंगाल में वोट माँग रहे हैं आपके हाँ अभी चुनाव नहीं है तो शांते हैं एक मुठी चावल के नाम से वोट माँग रहे हैं केवल बंगाल में वो कंपेंट चला हुआ है आसान में चला हुआ जहां जहां चुनाव हैं क्योंकि वो चावल के नाम से धरम को जोडते हैं और धरम के नाम से वोट को जोडते हैं और आप इसी ब्लेक बेलिंग में इमोशन में आके इनके सोसन के सिकार होते हैं हमने कहा बंगाल के भाईयों को आप वोट जिसको मर्जी देना लेकिन ये एक मुठी चावल जो मांग रहे है इनसे पूछ लो के चावल की MSP कहा है चावल हमारा 800 रुपे में बिक रहा है 1900 रुपे का भाव है 1900 रुपे चावल के कम मिलेंगे इनसे सवाल करो इन निरलज्जों के पास, बेशर्मों के पास जवाब नहीं लेकिन हम सवाल नहीं करते हैं हम सवाल नहीं करते हैं गर्दन जुका के बेड़ बन के खड़े हो जाते हैं इसलिए ये अमारी गर्दन को कलम करते हैं हमको खड़ा होना पड़ेगा सम्मान और सवव इमान से खड़ा होके अपनी मांग अपनी तकलीफ को बुलंद करना पड़ेगा तो हम बचपाएंगे हम करनाटक के लोगों से आवान करने आए हमारा आने का यह मकसद है लडाई लंबी चलेगी बड़ी लडाई है पहले तीन बिलों को लेके शुरू की थी अब तीन बिल नहीं है अब तो गरीब आदमी को सोशण से मुक्त कराना है अब तो हर देश के उस आदमी की लडाई है जो पीडित है जिसका उत्मिडन इस सरकार के मादम से किया जा रहा है चाहे वो किसान है मजदूर है करमचारी है व्यवपारी है तमाम वर्गों की लडाई है संयुक्त किसान मोर्चा लड़ रहा आपसे ये निवेदन करने आए बहुत से लोग यहां पे ऐसे मुझे मिले जो वह दिल्ली गए है जिनोंने दिल्ली का अंदोलन देखा दिल्ली आपसे बहुत दूर है दिल्ली का आना जाना आपको बहुत महगा पड़ता है बहुत दूर पड़ती है लेकिन करनाटक के लोगों को बैंगलोर दूर नहीं है दिल्ली जैसा मोर्चा जिस दिन बैंगलोर के चारों तरफ लग जाएगा उस दिन ये फते हो जाएगी आपसे निवेदन करने जा रहा है जिस तरह से उत्तर भारत के किसान ने देश की राजदानी को रोक के रखा करनाटक का किसान और मज़दूर बैंगलोर को पके तरीके से चारों तरफ से रोक दे तो निसी तोर पे आप हमारी मदद भी करेंगे इस देश के गरीब को शोषण से मुक्त करेंगे ये एक दिन के धरने परतरशन और भाषण दे के चले जाने से लड़ाई जीती नहीं जाएगी पर्मानेट बोर्चा इस बैंगलोर में लगाना पड़ेगा करनाटक के लोगों को जब तक वो पर्मानेट बोर्चा नहीं लगेगा तब तक वो लड़ाई फते नहीं होगी मैं करनाटक से बहुत दिन से मैं जोडा हूँ प्रोफेसर स्वामी के नेतृतों में प्रोफेसर नंजुंगा स्वामी के नेतृतों में हमने बड़ी बड़ी लड़ाईयां लड़ी हैं मैंने ये बैंगलॉर देखा है जब एक ही उनकी आवाज पे लाखों लोग लिखटा हो जाते थी मैंने वो दौर देखा है मैंने इस जगे को देखा है प्रोफेसर ने जब गेज की चिकन पे किसानों को ले जाके उसके शोरूम को डिस्टोय किया था तो यहीं इसी जड में प्रोफेसर आके बंद हुए थी मैं इस जगे को नमन करता हूँ यह वो पवित्र जगे हैं जहां सोशन के खिलाब एक बादुर व्यक्ति ने आवाज उठाई थी आज यहीं से एक आवाज करनाटक के लोग दे करनाटक के लोग खड़े हों कि हम बैंगलोर में एक पक्का मोर्चा लगाएंगे हिंदुस्तान की सरकार को बैंगलोर से हम यह संबेश देगे कि दक्षिन भारत का किसान करनाटक का किसान दिल्ली के किसानों के साथ है तो निश्यत तोर पे इस लड़ाई में आप लोगों की विजे होगी आपने मुझे सुना, मैं आप काहाँ बारी हूँ धन्यवाद, जै किसान अवर मातिन्दू, अधर नंतर दल्ली सामाजिक जालतानवड मूलुक्का अवर भाषन पूर्ण पट्ट्यवन्ना, निम्मेलर्गू तलुपुस्टलागत्ते बंदुवड़े इवद्थू, इदेश्दली प्रजातंत्र इदेन थेल्ड़ाग्ताईदे अभिवेक्ति स्वातंतर इदे एन थेल्ड़ाग्ताईदे आगर करनाटक अधर जन्रिक्त तेड़ुदू, फ्रैसिस्ट्रों यावरी इति इल्ली आल्विक्य माड़ताईदरे एन माड़ताईदरे नुदू, यक्कंदरे इदेनेलद गौरी लंकेश वरन्ना फ्रैसिस्ट्रों, गुंड ओरदो कोले माड़ताईदरों, येन थप्पीत्तों आवर्दू, अवरो अन्याईद विरुद्ध, अभिवेक्त्ती स्वातंतरद परवागी, प्रस्ते इत्तुगरों अर्नों कारणक्कागी, अवरनों गुंड अर्दू कोले माड़ताईदरों, येन थप्पीत्तों, दिशारवी अन्नू अंता, उट्ट वुडगीदों, आके एन्ना, आके माता आड़िद्ध कागी, बंदनगल इड़िपेकागीत्ता, इवत्तों, पोलेसरें ना, हुंदिट्ट कोंडो, यावरी इतियली, आंदोल्नमन, मुरियू अंता, प्रयत्नम आड़लाग्ताईदे, संगपरिवारद, गूंडावनन, मुंदिट्ट कोंडो, याव थरदली, आं MSP न तड़्डायवाग जारी गोड़स्तिवें तेली जन्र केड़ू, स्वामिनातन वरदी प्रकारा, C2 प्लेस 50, दर कोड़स्तिवें तेलू, खासिके मंडेवड़ विरुद्धा मात्याड़ू, तांट्रेक्ट क्रिशी पद्धती विरुद्धा मात्याड़ू, आगर प्रतियोप्र मेले एडी दाली निडिता इदे, इडी इन मुंधित्ट कोंडो, आंदोलनाना दब्बायल के मड़वं ता प्रयत्न निडिता इदे, इरीथियल्ली राज्या आलबेक्ता इवरू, इदु राज्या आलवं ता लक्षनाना, नावु निवू इवरू देशा गुलाम रागी बाळु माडिदिवी इग मत्तपुना, अदे धरमदा गुलाम गिरिगे, नमन्ना यूरो तल्टा इदरे, यूर अत्रा इरोल वंद अजेंडा, आदो राममंदिर इदा आजंडा, इदेशिदल्ली मंदिर कड़ु मुद्लू इद्वो, आ मंदिर कड़िक आस्तिनों उल्ला, रामा इदेशिद जनर रुदेयदली दने, रहित्रू कारमेकरु रामननना हुड़को दिक्के मंदिर कोप्बेक आगि इल्ला, होलदल्ली दुडिता इर्वन्त वरू कारमेकरू, रहित्रू, बरगिनिंद संजेतन का रामनन जोतेल इर्थतरे, अवर ग्रामा आहरा दुडिमेली दने, आहरा श्मधली दने, आवरा बेवरनली दने, मत्तो आवर रुदेय दली दने, आहरिका आगी राममन् Antonत धेसरू जनरंना, रहित्र कारमेकरू उल्ला, वर्फप कादू अगत्य इल्ला, इदनना नाउं आर्थभा मढ़ कोण बेक्सू इवा तो पश्चिम बंगालदों चुनावने नडिता है दे चुनावने संधरपदल यल्ल नडिता है रगियो चुनावने यल्ला कड़े असामले पश्चिम बंगालदल्ली वंद मुष्टी अक्की कोड़ी नमग नीवों थड़ी इवा तो पश्चिम बंगालदों चुनावने यल्ला कड़े प्रश्चिम बंगालदों चुनावने पश्चिम बंगालदों चुनावने यल्ला कड़े